नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को तमिलनाडु के कन्याकुमारी में जनसभा की। पीएम ने कहा, आज कन्याकुमारी से देश के इस दक्षिणी छोर से जो लहर उठी है, ये लहर बहुत दूर तक जाने वाली है। मैं उन्नीस सौ इक्यानवे में एकता यात्रा को लेकर कन्याकुमारी से कश्मीर गया था। इस बार मैं कश्मीर से कन्याकुमारी आया हूँ। उन्होंने कहा, जम्मू कश्मीर के लोगों ने देश को तोड़ने का सपना देखने वालों को नकार दिया है। अब तमिलनाडु के लोग भी ऐसा ही करने जा रहे हैं। मैं तमिलनाडु की धरती पर बहुत बड़े परिवर्तन की आहट देख रहा हूं। तमिलनाडु में भाजपा का प्रदर्शन इस बार डीएमके और कांग्रेस के इंडी गठबंधन का सारा घमंड तोड़कर रख देगा। पीएम ने कहा, हमने ऑप्टिकल फाइबर और 5G दिया, हमारे नाम पर डिजिटल इंडिया स्कीम है। इंडिया अलायंस के नाम पर लाखों करोड़ रुपए का 2G का स्कैम है और डीएमके उस लूट की सबसे बड़ी हिस्सेदार थी। हमारे नाम पर उड़ान स्कीम है, इंडिया अलायंस के नाम हेलीकॉप्टर स्कैम है। हमारी खेलो इंडिया और टॉप स्कीम्स से देश ने खेलों में ऊंचा मुकाम हासिल किया, लेकिन उनके नाम पर सीडब्ल्यूजी स्कैम का दाग है। इंडिया अलायंस कभी भी तमिलनाडु को विकसित नहीं बना सकते। इन लोगों का इतिहास घोटाले का है। इन लोगों की राजनीति का आधार लोगों को लूटने के लिए सत्ता में आना है। एक तरफ भाजपा की कल्याणकारी योजनाएं होती हैं तो दूसरी ओर इनके करोड़ों के घोटाले होते हैं। पीएम मोदी ने संगारेड्डी में परिवारवाद को लेकर विपक्ष पर निशाना साधा था। उन्होंने कहा था, पता है ये लोग मुझे गाली क्यों दे रहे हैं, ये मोदी उनकी आंखों में चुभता क्यों है? उसका कारण है मैं उनके सैकड़ों हजार रुपए के घोटालों की पोल खोल रहा हूं। पीएम ने कहा, मैं इनके परिवार के खिलाफ, परिवारवाद के खिलाफ बोल रहा हूं, व्यक्तिगत आरोप नहीं लगाया। वो लोग मेरी बातों का जवाब नहीं देते हैं, वो कहने लगते हैं कि मोदी का परिवार ही नहीं है। अगर आपके पास परिवार है तो आपको चोरी करने की छूट है, सत्ता पर कब्जा करने की छूट है। मोदी बोले, विपक्ष के लोगों ने सत्ता में रहते हुए भ्रष्टाचार के लिए जमीन आसमान बेच दिए और अपनी कोठियां बनवाई। मैंने आज तक अपना घर भी नहीं बनवाया। मैं गुजरात का मुख्यमंत्री और अब देश का प्रधानमंत्री रहते हुए अब तक डेढ़ सौ करोड़ के गिफ्ट नीलाम करवाकर जनता की सेवा में लगा दिए। इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।